नमस्कार, मैं वीरेश कुमार, Hindi रिसोर्स पर्सन, भारतीय भाषा संस्थान मैसूर से आप सभी विद्यार्थियों एवं दर्शकों का इस कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, आज हम कक्षा आठ की Hindi पाठ्यपुस्तक दूर्वा भाग तीन की पाठ संख्या सात पर चर्चा करेंगे। इसके कवि हैं त्रिलोचन। त्रिलोचन का अर्थ है जिसकी तीन आंखें हों, अर्थात भगवान शिव। इसीलिए इनको त्रिनेत्र भी कहा जाता है। त्रि का मतलब है तीन और नेत्र मतलब आंखें। कवि ने इस कविता में देश के किसानों को संबोधित किया है। इस कविता के कवि त्रिलोचन को लोग सम्मान से त्रिलोचन शास्त्री कहकर बुलाते थे। यह इनका उपनाम था। इनका असली नाम वासुदेव सिंह था। कवि वासुदेव सिंह उर्फ त्रिलोचन शास्त्री का जन्म 20 अगस्त 1917 को उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर जिले के कटघरा चिनारी पट्टी नामक गांव में हुआ था। Hindi साहित्य में ये एक प्रगतिशील विचारों वाले रचनाकार माने जाते हैं। ये मुख्य रूप से देश के आम जन, मजदूरों और किसानों को अपनी कविता का विषय बनाते थे। इसीलिए इन्हें प्रगतिशील कवि कहा गया। इनकी कविताओं के लगभग दस संकलन प्रकाशित हैं। इनका एक कहानी संग्रह भी है जिसका नाम है देशकाल। इसके अलावा ये एक डायरी लेखक और संपादक के रूप में भी जाने जाते हैं। इनका निधन 9 दिसंबर सन 2007 को उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में हुआ। सीखने के परिणाम।
इस कविता के अध्ययन के बाद छात्र कविता पाठ की आदर्श शैली से परिचित होंगे। कविता के मूल अर्थ को समझकर उसको अपनी भाषा में बता सकेंगे। कविता में आए कठिन शब्दों के अर्थ जानकर उनका वाक्य में प्रयोग कर सकेंगे। कविता में आए अलंकारों को पहचान सकेंगे। हमारे जीवन में प्रकृति की देनों के महत्व को समझ सकेंगे और उसके प्रति जागरूक हो सकेंगे और देश के किसानों की समस्याओं के प्रति संवेदनशील हो सकेंगे, जो हमारे अन्नदाता हैं। आदर्श वाचन। आइए अब इस कविता का आदर्श वाचन शुरू करते हैं। उम्मीद है आपको यह कविता पसंद आई होगी। विद्यार्थियों, आपने इस कविता में कुछ नए शब्द पर भी गौर किया होगा। तो आइए अब उनके सामान्य अर्थ और वाक्यों में उनके प्रयोग को देखते हैं। नए शब्दों के अर्थ और उनका वाक्यों में प्रयोग। राग, मेलोडी, मोड इन म्यूजिक, गाने का एक खास ढंग। वाक्य प्रयोग, गायक राग भैरवी में गा रहे हैं, वह अच्छे राग में गाती है। सरस, जूसी, रस से भरा हुआ, भरी हुई। वाक्य प्रयोग, वह बहुत ही सरस स्वर में गाती है। यह कविता बहुत ही सरस है। पुरवाई, ईस्टर्न विंड, पूरब की दिशा से आने वाली हवा। वाक्य प्रयोग, बरसात के दिनों में जोर जोर से पुरवाई चलती है। परदेसी, लिविंग और coming from other country place, कमाने के लिए घर से दूर के स्थानों पर रहने वाले लोग। वाक्य प्रयोग, उसका परदेसी पति आज घर आया है। मेरे पापा परदेश में रहते हैं। पाहुन, गेस्ट, मेहमान। वाक्य प्रयोग, आज मेरे घर में पाहुन आए हैं। सित, वाइट, श्वेत, सफेद। पूरनमासी की रात सित होती है।
वाक्य प्रयोग, सरस्वती जी के कपड़े सित होते हैं। आंख मिचौनी, हाइड एंड सीक, लुका छिपी का खेल। वाक्य प्रयोग, बरसात के दिनों में धूप और बादलों की आंख मिचौनी चलती है। पताका, फ्लैग, झंडा। हमारे देश की पताका में तीन रंग हैं। वाक्य प्रयोग, हमारे सैनिक हमेशा अपनी विजय पताका फहराते हैं। तनिक, अ फ्यू, थोड़ा सा। वाक्य प्रयोग, मैं तनिक उधर गया कि वह भाग गया। ए दोस्त, तनिक ठहरो। जलधर, रेन क्लाउड्स, पानी से भरे बादल। वाक्य प्रयोग, बादलों को हम जलधर भी कहते हैं। समुद्र का एक नाम जलधर भी है। गरज, रोरिंग, जोरदार आवाज। वाक्य प्रयोग, बादल जोर जोर से गरज रहे हैं। शेर गरजता है। कविता की व्याख्या। आइए बच्चों, अब हम इस कविता के कुछ मुख्य बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। उठ किसान ओ, उठ किसान ओ, बादल घिर आए हैं, तेरे हरे भरे सावन के साथी ये आए हैं। यह कविता असल में एक गीत है। ऊपर ऊपर से देखने पर यह एक प्रकृति चित्रण की कविता नजर आती है, लेकिन असल में यह एक अपील या आवाहन है जो कवि देश के किसानों से करता है। यह एक जागरण गीत अर्थात जगाने वाला गीत है। आज तो सिंचाई के कृत्रिम साधन बहुत हो गए हैं, बावजूद इसके हमारे देश में खेती बहुत हद तक मौसम पर ही निर्भर होती है।
लेकिन पहले के ज़माने में किसान इसके लिए पूरी तरह वर्षा जल पर निर्भर रहते थे। वर्षा के नहीं होने पर वे हाथ पर हाथ धरे बैठे उसका इंतजार करते रहते थे। वर्षा की आहट पाकर कवि का हृदय भी खुशी से भर जाता है, क्योंकि वह भी मूलतः एक किसान ही है। और इसी खुशी में मानो वह अपने अन्य किसान साथियों से अपनी भावनाएँ बांटता है। कवि कहता है कि अरे हाथ पर हाथ धरकर बैठे किसान भाइयों, उठो, देखो सावन के हरियाली भरे महीने के तुम्हारे साथी बादल आसमान में छा गए हैं। आसमान भर गया देख तो, इधर देख तो, उधर देख तो, नाच रहे हैं उमड़ घुमड़ कर काले बादल तनिक देख तो, तेरे प्राणों में भरने को राग नए लाए हैं। इधर उधर उमड़ते घुमड़ते काले बादलों को देखकर ऐसा लगता है मानो वे नाच रहे हैं। यहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हुआ है। ये गरजते हुए बादल मानो तुम्हारे निराश हो चुके मन को नए संगीत से भर रहे हैं। उत्प्रेक्षा। यह संदेशा लेकर आई सरस मधुर शीतल पुरवाई, तेरे लिए अकेले तेरे लिए कहां से चलकर आई। फिर वे परदेसी पाहुन सुन तेरे घर आए हैं। बच्चों, यहाँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण भौगोलिक तथ्य की ओर कवि इशारा करते हैं। हमारे देश के मैदानी क्षेत्रों में मुख्यतः दो तरह की हवाएँ चलती हैं, पूर्वा हवा और पश्चिम से आने वाली पछिया हवा। पछिया हवा गर्मी के महीनों में चलती है। इसका जन्म स्थान राजस्थान के रेगिस्तान को माना गया है, इसलिए यह गर्म और नमी से रहित होती है। लेकिन पूर्वा हवा का जन्म बंगाल की खाड़ी में होता है। यह हवा उत्तर पूर्व आसाम और बंगाल के घने जंगलों से गुजरती हुई हमारे मैदानी क्षेत्रों तक आती है।
इसीलिए यह नमी युक्त और शीतल होती है और यह अपने साथ वर्षा वाले बादल भी लाती है। अपेक्षाकृत दूर के स्थान से आने के कारण ही कवि ने इसे पाहुन यानी अतिथि या मेहमान की संज्ञा दी है। कवि ने पूर्वा हवा को परदेश से आने वाले मेहमान कहा है, क्योंकि वे बहुत दूर से चलकर आती हैं। साथ ही बादलों को भी मेहमान माना गया है। उड़ने वाले काले जलधर नाच नाच कर गरज गरज कर, ओढ़ फुहारों की सित चादर देख उतरते हैं धरती पर। छिपे खेत में आंख मिचौनी सी करते आए हैं। ऊपर की पंक्तियों में कवि कहता है कि काले बादलों ने मानो पानी की फुहारों की सफेद चादर ओढ़ रखी है। यहां भी उत्प्रेक्षा अलंकार का और कुछ हद तक मानवीकरण अलंकार का प्रयोग किया गया है। जल की बूंदों से भर जाने के कारण बादल भारी होकर धरती के बहुत नजदीक तक आ जाते हैं। इसे ही कवि उनका धरती पर उतरना और खेतों में आंख मिचौली करना कहता है। हरा खेत जब लहराएगा, हरी पताका फहराएगा, छिपा हुआ बादल तब उसमें रूप बदलकर मुस्काएगा। तेरे सपनों के ये मीठे गीत आज छाए हैं। कविता की इन पंक्तियों में कवि किसानों के मन में आशा का संचार करता है। वह कहता है कि इस वर्षा के कारण तुम्हारी फसलों में बढ़ोतरी होगी। तुम्हारे खेतों में जब हरे भरे पौधे लहराएंगे तब लगेगा मानो हर तरफ हरी पताकाएं झंडे फहरा रहे हैं। फसलों का हरा भरा होना ऐसा ही है मानो काले बादलों ने अपना रूप बदल लिया है और वे हरे रंग के दिखाई दे रहे हैं।
कवि के ऐसा कहने के पीछे मूल भावना यही है कि यह पानी ही है जो पौधों की रगों में बहकर उनको हरा भरा बना देता है। और इस प्रकार कवि किसानों को उस दिन का भरोसा दिलाता है जब फसलें पककर तैयार होंगी और उनके घर अनाज से भर जाएंगे। इसे ही कवि ने सपनों के मीठे गीत कहा है। काव्य कला की दृष्टि से विवेचन करें तो इस कविता में दैनिक बोलचाल के शब्दों का अधिक प्रयोग किया गया है, जैसे बादल, साथी, सावन, आसमान, नाच, संदेशा, पुरवाई, परदेसी, फुहार, खेत, आंख मिचौनी आदि। इसमें शब्दों के सहज स्वाभाविक जोड़ों का भी प्रयोग किया गया है जो इस गीत की गतिशीलता को बढ़ाती हैं, जैसे हरे भरे, इधर उधर, उमड़ घुमड़, नाच नाच कर, गरज गरज कर आदि। साथ ही इस कविता में प्रसंग के अनुकूल कुछ तत्सम शब्दों का भी प्रयोग किया गया है, जैसे प्राण, राग, सरस, मधुर, शीतल, जलधर, सित आदि। कुछ ठेठ ग्रामीण शब्दों का प्रयोग यहाँ नगीने की तरह चमक रहा है, जैसे पाहुन, तनिक आदि। अवधि में जिसका तनक ऐसा प्रयोग होता है। कहीं-कहीं कुछ मुहावरों का भी अच्छा प्रयोग हुआ है, जैसे घिर आना, प्राणों में भरना, राग लाना, धरती पर उतरना आदि। इस कविता में अलंकारों का भी प्रयोग किया गया है, जिससे यह कविता जीवंत हो उठी है। इस पर व्याकरणिक बिंदुओं के अंतर्गत चर्चा करेंगे। आइए अब हम इस कविता की महत्ता पर नजर डालते हैं। इस कविता का सबसे बड़ा महत्व यह है कि यह एक जागरण गीत अर्थात निराश और हताश लोगों को जगाने वाला गीत है।
कवि ने इसे किसान को संबोधित किया है, लेकिन देखा जाए तो यह हर उस व्यक्ति या समुदाय पर लागू है जो निराशा और असहायता से घिरा हुआ है। कविता में यह दर्शाया गया है कि मौसम अनुकूल होने पर सिर्फ आदमी ही नहीं बल्कि पशु पक्षी भी उत्साह और सक्रियता से भर जाते हैं। चाहे वह आदमी हो या पशु पक्षी हो या हमारे पेड़ पौधे हों, सबके जीवन का स्रोत एक ही है और वह है जल। इस कविता में किसान की दशा एवं उसकी महत्ता पर प्रकाश डाला गया है। हमारे देश में अगर सबसे मजबूर और गरीब तबका कोई है तो वह है किसान। यह हालत हमेशा से रही है। हालांकि किसानों की दशा में सुधार हुआ है, लेकिन समाज के अन्य तबकों जैसे व्यापारी वर्ग, नौकरी पेशा वर्ग और यहाँ तक कि मजदूर वर्ग की तुलना में भी यह तरक्की बहुत कम है। किसान हमारे अन्नदाता हैं। किसान फसल न उपजाएं तो हम रुपया, सोना या चांदी खाकर, कोयला खाकर या पेट्रोल पीकर जिंदा नहीं रह सकते। इसलिए हमारे साहित्यकारों ने अपनी रचनाओं के माध्यम से हमेशा उन्हें जागरूक और संगठित करने का प्रयास किया। यह इस कविता का सबसे बड़ा महत्व है। व्याकरणिक बिंदु। विद्यार्थियों, कविता की व्याख्या के क्रम में हमने यह कहा था कि इसमें अलंकारों का भी प्रयोग हुआ है, है ना? तो आइए अब हम अलंकार और उनके भेदों पर संक्षिप्त चर्चा करते हैं। जिस प्रकार मनुष्य अपनी सुंदरता बढ़ाने के लिए विभिन्न प्रकार के आभूषणों या गहनों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक उसी प्रकार कविता की सुंदरता बढ़ाने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग होता है उसे अलंकार कहते हैं। अलंकार का शाब्दिक अर्थ आभूषण या गहना होता है। अलंकार के दो भेद होते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार।
शब्दालंकार में विशेष शब्दों के प्रयोग से कविता की सुंदरता बढ़ जाती है, जबकि अर्थालंकार में इसकी सुंदरता शब्दों के अर्थों पर निर्भर करती है। इस कविता में कवि ने अर्थालंकार का प्रयोग किया है, जिसके अंतर्गत उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति तथा मानवीकरण अलंकार आते हैं। बच्चों, इस कविता में उत्प्रेक्षा और मानवीकरण अलंकार का विशेष रूप से प्रयोग हुआ है। उपमा अलंकार। इस अलंकार में दो भिन्न वस्तुओं में समानता दिखाई जाती है, जैसे चाँद सा रोशन चेहरा, कोयल सी बोली, धरती गोल फुटबॉल जैसी आदि। जबकि उत्प्रेक्षा अलंकार में किसी चीज को देखकर किसी और चीज का अनुमान लगाया जाता है, इसलिए इस अलंकार का प्रयोग जहाँ होता है वहाँ जैसे जानो, मानो, जनहु, मनहु या यूँ जैसे शब्द लगे होते हैं। जैसे इधर देख तो उधर देख तो नाच रहे हैं उमड़ घुमड़ कर, काले बादल तनिक देख तो तेरे प्राणों में भरने को नए राग लाए हैं। इधर उधर उमड़ते घुमड़ते काले बादलों को देखकर ऐसा लगता है मानो वे नाच रहे हैं। यहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हुआ है। ये गरजते हुए बादल मानो तुम्हारे निराश हो चुके मन को नए संगीत से भर रहे हैं। उत्प्रेक्षा। मानवीकरण अलंकार। जब हम प्रकृति की किसी वस्तु या घटना पर मानवीय व्यवहारों या भावनाओं की कल्पना करते हैं तो वहाँ मानवीकरण अलंकार होता है। जैसे हरा खेत जब लहराएगा, हरी पताका फहराएगा, छिपा हुआ बादल तब उसमें रूप बदलकर मुस्काएगा।
इसकी अंतिम दो पंक्तियों में मानवीकरण अलंकार का प्रयोग हुआ है, क्योंकि रूप बदलना, मुस्कुराना मानवीय कार्यकलाप हैं। शेष अलंकारों के बारे में जानने के लिए दिए हुए लिंक या क्यूआर कोड को स्कैन कीजिए। प्यारे विद्यार्थियों, आशा है यह पाठ आपको अच्छा लगा होगा। अब यहाँ आपके लिए कुछ प्रश्न बनाए गए हैं जिनके उत्तर आपको देने हैं। इस कविता के कवि कौन हैं? संकेत त्रिलोचन। इस कविता में कवि ने किसको संबोधित किया है? संकेत किसानों को। इस कविता में सावन के साथी किसे कहा गया है? संकेत बादलों को। इस कविता में परदेसी पाहुन किसे कहा गया है? संकेत बादलों को और पूर्वा हवा को। सावन का महीना किस माह के बाद आता है? संकेत आषाढ़ के बाद। पुरवाई का क्या अर्थ है? संकेत पूरब दिशा से आने वाली हवा। जलधर का क्या अर्थ है? संकेत बादल और समुद्र। गतिविधि। इंटरनेट की सहायता से सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की बादल छाए कविता को पढ़िए और बताइए कि इन दोनों कविताओं में क्या समानता है। लिंक www.hindi-kavita.com slash Hindi A N I M A S U R Y A K A N T T R I P A T H I N I R A L A dot P H P hash A N I M A two. ऊपर के लिंक पर जाकर निराला जी की घन आए घनश्याम न आए कविता को पढ़िए और बताइए कि बादल छाए कविता के साथ इसकी क्या समानताएं हैं। हमने क्या सीखा? आज के कार्यक्रम में हमने सीखा कि कविता का आदर्श पाठ कैसे किया जाता है? इस कविता में आए कठिन शब्दों के अर्थ जाने और वाक्यों में उनका प्रयोग करना सीखा। इस कविता में कवि द्वारा प्रयोग किए गए अलंकारों के बारे में जाना। हमारे जीवन में वर्षा और किसानों की महत्ता से अवगत हुए। कविता के महत्व से भी परिचित हुए। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे किसी नए पाठ के साथ। घर में रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।